हेलो एबरिवान, वेलकुम बेक तू माई यूटूब चैनल एपिसोड के स्टार्टिंग पास के सिंसे होता है जहां हम जोगो को देखते हैं वो कहता है मैं बताता हूँ मैंने हानिल को कैसे हेट करना स्टार्ट किया मैं बच्पन से ही बहुत स्मार्ट था और मैंने अपने स्कूल में टॉप रैंग भी किया था मैं स्मोच में भी बहुत अच्छा था मेरी परसनलिटी भी बहुत अच्छी थी मैं स्कूल में भी बहुत पॉपुलर था लेकिन एक दिन अच्छनक से एक पागल लगकी आ गई जो हानिल थी वो हमेशा दौटी रहती थी ताकि वो टाइम बचा कर और पर सके वो इंस्टेंट कॉफी भी बिना पानी के खाती थी ताकि वो अपना टाइम सेफ कर सके और उसकी वज़े से मैं पहरी बार सेकेंड आया था उसके बार से मैं भी फास काम करने लगा मैंने ज़्यादा मेहनत की और यहां तक कि मैंने अपने नीन को भी सेक्रिफाइस किया मैं भूका भी रहा उसके बाद हम उन दोनों को लाइवेरी में देखते हैं जहां जियों मू की तवियत बहुत ही ज़्यादा खराब हो रही होती है और वो हानिल के पाद जाता है जो अभी भी पर रही होती है इसके बाद हम उन दोनों को क्लासरूम में देखते हैं जहां जियों मू की हालत बहुत खराब होती है साथी हानिल की भी हालत खराब होती है और वो बेहोश हो जाती है साथ ही जियमू भी बेहोश हो जाता है और जियमू कहता है मैं बेहोश होने में भी सेकेन आया इसके बाद हम उन दोनों को क्लिनिक में देखते हैं जहां वो दोनों रेस्ट कर रहे होते हैं तभी जियमू को होश आता है और वो हानिल के तरब देखता है तभी हानिल को भी होश आता है और जियोंगो उससे पूछता है क्या तुम ठीक हो? लेकिन हानिल अभी भी बढ़ रही होती है जो देखे है जियोंगो शौक होता है थोड़े देर बाद जब जियोंगो शौकर उता है तब वो देखता है हानिल वहाँ से चासु की है तब भी उसके पास क्लास्टिचर आते हैं और उससे पुछते हैं क्या तुम अभी ठीक हो तब जियंगो पुछता है हानिल कहा है तब तीचर कहते हैं वो अपने एकडेमी में क्लास के लिए चली गई है तब जियोंगू अपने आपसे कहता है उस हार्टलेस लड़की ने एक बार भी मुझसे नहीं पूचा कि मैं ठीक हूँ की नहीं उसके बाद हम उसे सिन को देखते हैं जहाँ जियोंगू और हानियू रोते हो एक दूसरे को हग कर रहे होते हैं नेक्स्ते हम जियोंगू को देखते हैं वो कह रहा होता है मैंने ये क्या किया और वो चिलाता है वही हम हानियू को घर के बाहर देखते हैं वो जियोंगू को आते हुए देखकर वो गारी के पिछे चुपती है लेकिन तब भी गारी वहाँ से चला जाता है जिससे वो दोनों एक दूसरे के सामने आते हैं तब जर्णो कहता है काफे दिन के बात तुम से मुलाकط हुई तब हानिल कहती है कल ही तुभ हमने एक साथ डृंक किया था और हमारी कोई गलती नहीं थी हम दोनों जादा ही डृंक कर लिया था जिसे हम बहुत नशे में हो गए थे और कंट्रोल में नहीं थे तब जेमू कहता है सही कह रही हो तब हानिल कहती है अब से हम एक दूसरे से दूर रहेंगे और साथ में तो ड्रिंक बिल्कुल नहीं करेंगे और दोनों एक दिस्ञे को promise करके अपने अपने काम पर चले जाते हैं उसके वरत हानिल घर जाती है जहां हानिल की मम उससे पूछती है तुम कहा गई थी तब हानिल कहती है बाहर हवा लेनी यहां दोनों एक दूसे से awkward बे में बात कर रहे थे तभी वहाँ बादा आता है और वो हानियों से कहता है मैंने सुना है कि तुम्हें डिप्रेशन है और मैंने ये भी सुना है कि तुमने अपने प्रोफेसर को मारा और जॉब भी छोटी साथ ही मॉम के साथ भी चगरा किया और देखो मैं भी चौपने सून लेकिन मैं स्ट्रेस फ्री हूँ इसलिए तुम भी रेस्ट करो तब मॉम को गुज़ा आता है और वो बादा को मारने लगती है उसके वाद हानिल अपने रूम में जाती है और वो कहती है कही भी शान्ती नहीं है तब मॉम उसके पास डिप्रेशन का मेडिसन लेकर आती है और उससे कल के लिए माफी मांगती है पिर मॉम रोने लगती है और रोते हुए कहती है अब से मैं वो सब कुछ करूँगी जिससे तुम्हें डिप्रेशन को ओवरकम करने में हेल्प हो और मॉम वह से चली जाती है थोड़े देर बाद जब हानिल बाहर जाती है तब बाहर मॉम भाई और अंकल उसके लिए केक लेकर खड़े होते हैं तब हानिल पूछती है ये क्या है तब मॉम कहती है ये तुम्हें शेयर अप करने के लिए ये सब देकर हानिल शौक होती है और इससे कहती है चलो राट को ड्रिंक करते हैं तब होंडरन कहती है सॉरी मेरा नाइस सीफ है और वो पोशती है क्या तम बोर हो रही हो तुमने जॉब क्यों चोड़ा तब हान्यूल कॉल कट कर देती है उसके बद हम जियोंगो को क्यों मिन और कुछ लायर के साथ देखते है जहां जियोंगो कहता है मुझे नहीं पता वो मेडिशन मेरे क्लिनिक में कैसे आया तब लायर कहते है हमें भी नहीं पता हमने बहुत सीज़ी फूटेश में तूनने की कोशिश की लेकिन कुछ भी नहीं मिला और हमने नेक्स हेरिंग के लिए जिंग्शू को पूछा था क् तुम्हारे सा सरजरी के समय था और उसने हा कहा है हेरिंग के लिए इस सुनके जियोंगो शुक होता है उसके बाद हम जियोंगो और क्यूमिन को देखते हैं जहां क्यूमिन कहता है मुझे जिंग्शू क में शक है क्योंकि उसने पहली बार हेरिंग के लिए मना करतिया था लेकिन इस बर वो कैसे मान गया, उसके बाद हम एक मार्क्स पहने हुए आत्मी को जियोंगू के घर के बाहर देखते हैं, और वो आत्मी जियोंगू के घर के शीशे को तोटा है, वही हम हानिल की मुम को देखते हैं, वो कुस ब्लैंकेट को प्रेक करके बादा को कहती है, इस क्या कर रहे हो तब बादर कहता है मैं यहां ब्लैंकेट देने आया था और मैंने देखा की दर्वाजा पहले से ही खुला है साथ baldी की का ग्लास भी तोटा हुआ है ये देकर जिओंगों शोक होता है उसके बाद जिर्गों पुलिस को बलाता है तब पुलի्च चैकर की कहते है हम जल्दी से कल्पित को ढूनने की कोशिश करेंगे और पुलिस वहाँ से चले जाते है तब हानल की मुँं जिर्गों से कहती है तुम आज हमारे घर में आ जा व सो नहीं तो जिर्मो उसके लिए मना करता है और उन्हें घर भेज डेटा है उसके वाद जिर्मो ग्लासेस को उठा रहा था तब ही उसके हाथ में कट आ जाता है वहीं वहाँ हानिल भी आती है और वो कहती है मैंने सुना कि तुम्हारे यहां शोर आया था आर तुम ने हमारे घर में सोने के लिए मना क्यों किया तब जिर्मो कहता है मैं अपने दोस्त के घर जाने वाला हूँ तब हानिल कहती है क्या तुम क्यों मिन की बात कर रहे हो उसकी एमरजन्सिर सरचिरी है तब जिर्मो कहता है तुम्हें कैसे पता चला तब हानिल कहती है क्योंकि मैंने उसे कॉल किया था इसलिए तुम अभी हमारे घर चलो वहीं जियोंगो मना ही कर रहा होता है तब हानिल कहती है मेरे लिए भी ओक्वर्ट है कल कि स्टिविशन के बाद लेकिन मैं अपने क्लासमेट को ऐसे ही यहां नहीं सोने दे सकती हूँ इसलिए सब कुछ भूल के मेरे घर चलो तब जियोंगो के कहता है उसके बाद हम जियोंगो को हानिल के फैमिली के साथ देखते हैं जहां वो सभी दिनर कर रहे होते है तब हानिल की मम कहती है मुझे नहीं पता था कि तुम दोनों क्लासमेट थे तब बादा कहता है इसलिए मुझे तुम जाने पैशाने लग रहे थे क्योंकि मैंने तुम्हारी फोटो हानिल के बुक में देखी थी वैसे मेरी बहन स्कुल में कैसे थी तब हानिल कहती है हम दोनों एक दूसरे के क्लोस नहीं थे तब जियोंगो भी कहता है मैंने कब कहा कि हम दोनों क्लोस थे तब हानिल की मम जियोंगो के पास से खाना हैताने लगती है जो देकर जियोंगो कहता है मेरे पस कोई अपुचिनिटी ही नहीं थी इसके क्लोस जाने का वो उसी दस मिनिट के लिए बलेक लेती थी बाकी के समय वो किसी से बात नहीं करती थी और मैंने जब उसे तब्बू के खाने के लिए पूछा था तब उसने जूट कहा था कि उसे ऐलरजी है तब हानिल पूछती है तुम्हें कैसे पता चला कि मैंने जूट कहा था तब ज देखते हैं जहाँ पूछता है क्या हम एसकिम खाने चलें तब हानियुल मना करके बाहर जाती है। जिससे वो फिर से जियोंगू के रूम में जाती है और वो जियोंगू से कहती है चलो हम आइसकिम खाने चलते है उसके बाद हम हॉनरन को देखते है वो न्यूटूप में वीडियो देख रही होती है तब ही उससे देयों का वीडियो देखता है कोई होनरेन नाम की लड़की ने मुझे सस्काइब किया है उसके बद देयों जानी लगता है तब होनरेन भी उसे क्रोस करके जाती है उसके बद हम हानिल और जोंगो को देखते हैं वो दोनों आस्केम खा रहे होते हैं तब ही वहां से एक एमबलेंच जाता है जिसे देखे हानिल सेट होती है तब जोंगो पोच्टा है क्या हुआ तब हानिल कहती है अभी किस सिपेरिशन को हॉस्पिटल लेकर जाया जा रहा है और उसकी हॉस्पिटल में सरजरी होगी लेकिन मैं चॉपलिस हूँ तब जोंगो कहता है तुम बस एक दिन के लिए चॉपलिस हुई हो तुम्हें अभी कुछ फ़न करना चाहिए उसके बात वो दोनों खाना खाने चाते हैं पर वो दोनों गेम स्टेशन चाते हैं और वहां बहुत गेम खेलते हैं वो कहती है आज तक मैं कैसी इतनी फुलिसा जी रही थी मैं एक इडियत थी मैंने अपना बैस दिया था लेकिन तब भी मैं फेल हुई तब जोंगो कहता है चलो हम ब्रेक लेते हैं उसके बाद जोंगो अपने रूम चाता है और वो कहता है हानुल इतनी भी बुरी नहीं है जितना मैंने सोचा था वो बहुत क्यूट भी है फिर वो होश में आता है اور कहता है क्यूट मैं ये क्या सोच रहा हूँ और वो सोने चला जाता है वही हम हानुल को देखते हैं वो सोच रही होती है आज मुझे जियोंगो के साथ बाहर जाकर बहुत मज़ा आया नेक्स दे हम जियोंगो को देखते हैं उसके पास हानिल आती है और मुबाइल दिखा कर कहती है देखो प्रोफेसर ने ये क्या क्या उन्होंने मुझे कांट्रेक वाकर में ढाल दिया जिससे मुझे कम सैलेरी मिलेगी मैं अभी उससे नहीं चोरूँगी मैं उसके पास जा रही हूँ तप जियोंगो उसे रोपता है और कहता है तुम अभी गुसे में हो अभी तुमने गुसे में कुछ किया तो तुम्हें कहीव Jeप नहीं मिलेगा तब हानिल मान चाती है रुखने पर उसके बाद हानिल हॉस्पिटेल जाती है जहां वो डो डॉक्टर्स से मिलती है उन दोनों को भी पॉफिसर ने कांट्रेक वाकर में एड़ कर दिया होता है और हानिल उनसे कहती है हमें कुछ करना चाहिए तो वो डोनों कहते हैं हम कुछ नहीं करना चाहते है आपने तो चाप छोड़ दिया लेकिन हम अगर पॉफिसर के अगिंस कहे तो हमारे लिए पॉब्लम होगा और आप यहां मत आया करो उसके बाद हम जियोंगो को देखते है जहां वो खानल के बारे में ही सोच रहा होता है और वो कहता है क्या वो ठीक है क्या मुझे उसका नंबर मांगना चाहिए फिर वो खुद से कहता है मैं उसकी चिंटा क्यों कर रहा हूँ और वो खीकी को देखकर कहता है उन्होंने ये ठीक कर दिया मुझे उनसे मिलकर ठैंकियों कहना चाहिए वही हम बादा को देखते हैं वो डौटे हुए मॉम के पार चाता है और वो कहता है जियंगू जो है वो एक प्लास्टिक सर्जरिन है और मॉम पुछती है क्या वो फेमस है तो बादा कहता है यहां बहुत जारा फेमस है क्योंकि उसके चर्जरि कटे समय उसकी पेशन की डैट हो गई थी जिससे उसके उपर केसर रहा है वही हम जियंगू को देखते हैं वो फूसका बॉक्स लेकर उनके घर ही चा रहा था तब ही वो बाहर से उनकी बाते सुनता है जहां बादा कह रहा होता है अगर लोगों को पता चला कि जियंगू हमारे घर में रह रहा है तब वो लोग हानुल से पूश्टाश करने लगेंगे यहां आएंगे क्योंकि वो दोनों क्लास में थे यह सब सुनके जियंगू उपर जाने लगता है वही हानुल उसे जाते हुए देख लीती है जिससे वो भी उसके पाद जाती है उसके बाद हम उन डोनों को एक साथ देखते है जहां जियंगू बहुत सैट होता है वही हानुल कह रही होती है मैं आज अपने कलिक से मिलने गई थी क्योंकि प्रॉफेसर ने उन्हें भी कांट्रेक वाकर में एड कर दिया था लेकिन वो कुछ नहीं करना चाते है उल्टा उन्होंने मुझे वहां आने मना किया है यह सब सुनकर जियंगू को जारा रियक नहीं कहता है तब हानिल पूछती है तुम्हें क्या हुआ तब जियंगू उटकर वहां से जाने लगता है तब हानिल उसका हाथ पकर के पूछती है क्या हुआ बताओ तब जियंगू कहता है मैं थोड़े समय के लिए भूल गया था अपने कंडिशन के बारे में हमें एक दूसर से अलग ही रहना चाहिए और वो घर के अंदर चला जाता है उसके बाद हानिल अपने घर जाती है जहां मॉम उससे कहती है मुझे जियंगू के बारे में सब कुछ पता चल गया है तो मैं उससे दूर रहना चाहिए उसके उपर केस चल रहा है तब हानिल को समझ में आ जाता है जियंगू ऐसा क्यों कह रहा था उसके बाद हानिल रूम चाहकर जियंगू को मैसेस करने का सोचती है पर उससे याद आता है कि उसके पास तो उसका नंबर ही नहीं है उसके बाद हम जियोंगू को देखते हैं उसे लॉयर कॉल करके बताता है जिन्शुक ने गवा देने के लिए मना कर दिया है तब जियोंगू जियोंगू को देकर छुपकर उसके पीछे से चला जाता है वहीं जियोंगू रिसपसनिस से पूछता है जिन्शुक के बारे में तो वो बताती है, उसने जब छोड़ दिया है, और वो अबरोट जाने वाला है। यह सुनकर । जियोंगू कॉल करके लाइर को बताता है। उसके बात हम हान्यूल को देखते हैं, वो न्यूज देख रही होती है। जिसमें जियोंगू के केस के बारे में बताया जा रहा था, उसके बाद हम जियोंगू को देखते हैं, वो ड्रिंक कर रहा था, और यहां वो हानूल के कहे हुई बात को याद करता है, जहां हानूल ने उससे कहा था, तुमने कुछ गलत नहीं किया है, सो सब को सीख हो जाएग मना कर दिया है तब हानल एविडेंस लेकर कोट आती है लेकिन जिल्स उसके एविडेंस को आज एकसप करने के लिए मना करते हैं और कहते हैं हम इससे नेक्स ट्रायल में एकसप कर पाएंगे उसके बढ़ जाता है जहां रिपोर्टर्स उसे घेल लेते हैं और कोशन पुछने लगते हैं तब ही जिवमू हानल को देखता है वही एक आत्मी भागते हुए जाकर हानल से तक्रा जाता है जिससे हानल गे जाती है तब जियोंगू भाकर उसके पास जाता है और उससे पूछता है क्या तुम थीक हो तब हानिल हा कहती है वही रिपोर्टर उनके पास आते है जिससे जियोंगू हानिल का हाथ पकर के भाकर उससे जगा जाता है तब जियमू देखता है हानल के हाथ में चोट लगी है पिर वो उसे अपने क्लीनिक लेकर जाता है और उसके चोट में मेडिसन लगाता है तब हानल कहती है मुझे मेरी सैलरी मिली है हाँ वो आधी है लेकिन चलो हम उन पैसों से आज की राट इंजर करते हैं सुबह होने तक तो जियोंगो कहता है क्या हम सन्राइज देखने चले उसके वाद वो दोनों सन्राइज देखने च्रीके बाद जाते है लेकिन सन्राइज नहीं हो रहा होता है तब जियोंगो चेक करता है और कहता है आज बारिश होने का चांच है फिर ज्योंगू हानिल से उसका नमबर मांगता है और कहता है मैं अभी सिब तुम्हार कलास में बनकर नहीं रहना चाता हूँ मैं तुम्हारा दोस्त बनना चाता हूँ और वो हाथ आगे करके पूछता है क्या तो मेरी फ्रेंड बनोगी तो हानिल हैंचेक करकर हा कहती है उसके बाद हम जियंगू के पैट के नीचे एक पैन को देखते हैं जिससे रिकॉर्डिंग हो रहा होता है उसके बाद हम फिर से जियंगू और हानिल को देखते हैं जहां हानिल स्माइल करते हुए जियंगू को देखकर कहती है अभी मेरे पास भी कोई है जो मेरे डिफिकल समय में मुझे मोटिवेट कर रहा है उसके बाद हम पास का सिन देखते हैं जहां वो दोनों मेडिकल रूम में थे जहां हानिल लोग में लिख रही होती है जियंगो तुम्हें स्ट्रॉंग रहना होगा और मैं भी रहूंगी फिर वो बाहर जाती है तब वो टीचर और जियंगो की मॉम को देखती है जहां मॉम कहरे ही होती है जियंगो बस परहाई की वज़े से बेहोश हुआ था आपको मुझे इतनी चोटी से बात के लिए यहां नहीं बुलाना चाहिए था वही हानिल के पास उसके मॉम आती है और वो कहती है क्या तुम थीख हो और यहां हानिल के मॉम उसके लिए वारिट थी और इसी के साथ ही एपिसोट एंड होता है और आगे क्या होता है जानने के लिए चैनल को सस्केब करके वेल अकिन को क्लिक कीजिए बिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स फॉर वचिंग दा वीडियो